वेलकुम तो दिक्षान तायेस, गुड इमिनिंग टू अलफ यू, माइनेम इस रोहित कुमार, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज वेडनेस्टे हैं और आज हम लोग इकॉनमिक्स को पढ़ेंगे, इकॉनमिक्स से रिलेटेड एम सी क्यू हम लोग सॉल्व करेंगे, इससे आप जो है इस दिक्षान तायेस में और ओल्लाइन बैच जोईन कर सकते हैं, जहाँ पर साथ प्रतिसत से भी अधिक्ष आपको स्कॉलर्शिप वहाँ पर मिलेगा, विसेश जानकारी के लिए ये जो कॉन्टेक्ट नमबर है, उस कॉन्टेक्ट नमबर पर आप कॉल करें द के तौर पर पूछा जाता है, आपको पता होगा, इंडियन एकॉन्मिक से रिलेटेट करीब करीब 18 तो 20 कुछा जाता है, यानि 15 से लेकर 20 के बीच में तो प्रस्न पूछेगा ही, पूछेगा, जैसे मैं एक्जाम्पल के तौर पर में आपको ये प्रस्न ले रहा हूँ, Opportunity Cost के regarding, ये UPAC ने पहले भी equation पूछा है, ये UPAC ने Opportunity Cost से रिलेटेट बहुत पहले प्रस्न पूछा है, इसके बारे में क्या है, अब option यहाँ पर इस तरीके से कहता है, जब एक निर्ने दूसरे पर लिया जाता है, तो छोड़े गए विकल्प का यह लाब हो सकता है, Opportunity Cost क्या है, इसके बारे में, दूसरा, for company, Opportunity Costs do not show up in the financial statements, but are useful in planning by management, कमपनियों के लिए औसर लागत बीतिय विवरनों में दिखाई नहीं देती है, लेकिन प्रबंदन द्वारा यूजना बनाने की उप्योगी होती है, अब इस बात से आपको इस बात की समझ होनी चाहिए, कि Opportunity Cost है क्या, Opportunity यानि कि औसर जैसे माल लिया, कि एक बहुत बड़ा talented लड़का है, वो civil services की सारी potential उसके अंदर में है, वो IS बन सकता है, जिस तरीके से उसका अध्यन करता है, जिस तरीके से लगन के साथ पढ़ाई करता है, mock test लगाता है, लेकिन suddenly जो है, वो IS को give up कर दिया, वो exam नहीं दिया, तो वो opportunity किसी दूसरे बेक्ती पर हो सकता है, उसके जगह पर आप दूसरे बेक्ती को वो बिकल्प मिलेगा ही मिलेगा, आप समझ रहे हैं, opportunity हमेशा दूसरे बेक्ती को बिकल्प देता है, इस बात को समझना होगा, इसलिए alternative आप कह सकते हैं, कि alternative जो है benefit हो सकता है, alternative किसी द पर लेते हैं, हम रेंट पर लेते हैं, उसके जगह पर हम उस मसीन को खर देंगे, तो क्या हुआ, opportunity यहाँ पर चीजे बदले, तो इस संतरब में इस तोरो statement जो है, opportunity cost को define कर रहा है, तो C is the right answer, इसका C right answer है, चलिए, next question की तरफ हम लोग चलते हैं, अब next question जो है आपका, इसका संबंद RBI से है, मैं आपको एक चीज बता देता हूँ, Reserve Bank of India RBI, define a personal loan के बारे में, loan given to individual that consist of, RBI की परिभासा के अनुसार बेक्तिगत, रीन, बेक्तियों को दिये गए रीन जिन में सामिल है, अब सवाल यह है कि RBI जो है बेक्तिगत, रीन की बात कर रही है, आप अपने आसपास के बैंकों से आप loan ले सकते हैं, personal, personal loan का मतलब क्या होता है personal बेक्तिगत, रीन का मतलब यह होता है कि यह हर individual जो है, बैंकों के द्वारा जो है loan ले सकता है, loan मैंनी की रीन, वो चाहे consumer credit हो सकता है, वो भोगताओ के लिए credit जैसे credit card उड़ आप लोग यूज करते हैं, वो भी तो एक loan ही है, हम अपनी higher study के लिए education loan ले सकते हैं, या फिर कर सकते हैं कि कोई money आप कर सकते हैं, immobile assets में अपना पैसा हमें जमीन खरीदनी है, घर खरीदना है, उसके लिए हम loan ले सकते हैं, जैसे house loan कर सकते हैं, आप जिसको आप car loan कर सकते हैं, जिसको आप किसी particular अगर investment करना है, उसके लिए हम loan ले सकते हैं, share ले सकते हैं, यह सारी लोन है तो यह बेक्तिगत लोन यहाँ पर यह बाते कर रहा है लोन क्रियेशन के लिए एड्यूकेशन के लिए कंजूमर के लिए यह सारे जो है यह आपके इंडिविजल्स लोन के डेफिनिशन में आता है यानि D is right answer माल लिए आपको higher study करना है higher study के लिए जाना है तो आपका higher study के लिए जो लोन लेंगे वो बेक्तिगत लोन ही तो होगा है ना वो बेक्तिगत लोन होगा ठीक है तो इसका सारा answer D होगा अब next question है आपका liberalization after liberalization India has undergone to a structural changes in its economy in context which of the following statement is best described to a structural changes यानि के उदारी करें के बाद भारत के अर्थ वेवस्था में स्तनरचनात्मक परिवर्तन आया इस संदर में निमलिखित में से कौन सा कथन स्तनरचनात्मक परिवर्तन का सबसे अच्छा वर्नन करता है संदरचनात्मक परिवर्तन के अगर हम बात करें आपको पता होगा थी 1901 के बाद भारत देश के अंदर में economic crisis हुआ था यानि हमारी अर्थ वेवस्था जो है करीब-करीब तूट गई थी हमारा forex reserve करीब-करीब खाली हो चुका था ऐसे इस्तिती में उधारी करन की नीती लेकर आई और दारी करन की नीती ने भारत पर भारत के विकास में काफी योगदान दिया चार विकल्प दिये गए हैं पहला changing demographic characteristics यहां पर structural changes की बात कर रही है तो पहला आपका अब demographic characteristics पर changes होगा यानि की behavior में changes होगा जैसे for example की तौर पर भारत सकार ने ये कहा कि दो ही बच्चे जन्संख्या बहुत तेजी से बढ़ रही है भारत की जन्संख्या बहुत तेजी से बढ़ रही है भारत दुनिया का सबसे बड़ा जन्संख्या वाला देश होगा ऐसे इस्तिती में अपने behavior में परिवर्थन करना होगा सारी जन्संख्या जितने भी देश के लोग है उनको ये समझना होगा कि दो ही बच्चे अच्छे है ज्यादा population न बढ़ाएं ताकि उसकी इस्तिती बेहतर रहे तो demography ये behavior change है change in the production pattern of basis of good change in contribution of different sector change in labor force of participation यानि की कह सकते है structural changes का मतलब यहाँ पर यह हो सकता है कि हमारी जो economy है उस economy के contributions में बदलाओ करना GDP बदलेगा employment बदलेगा tertary sector, primary sector, secondary sector इस में अगर बदलाओ हो रहा है तो ये structural change of economy है fundamental अगर economy की जो fundamental feature में बदलाओ हो रहा है जैसे माल ये primary sector agriculture हुआ पलाईजी, sector हो उसका size बढ़ रहा है secondary sector, tertary sector जिसके कारण से GDP बढ़ रहा है employment बढ़ रहा है गरीबी खतम हो रही, बेरोज़दारी खतम हो रही लोग savings लेकर GDP हमारा economy growth बहुत तेजी से हो रहा है तो अब आप कह सकते हो ना ये सारा जो है आपका structural changes है आपका right answer क्या होगा यहाँ पर right answer आपका C होगा अथ बेवस्ता के win-win छेत्रों में आपका clear है आप लोग को, ये हो सकता है next question की तरफ हम चलते है next question कहता है which of the following is or are included in the calculations of national income India भारत मिराश्टी ये आए भारत में राश्टी ये की गन्ना निवलिखित में से कौन सा सामिल है अब बताओ अब अब गन्ना की बात करें अगर हम IT सेक्टर को हम export करेंगे तो विदेशों से काफी पैसा हैगा अब salary जो है जब कोई आदमी अपना job करता है employment की जो salary है वो भी आपका सकता है राश्टी ये का आकलन हो सकता है लेकिन आप अपनी movable जमीन को बेच रहे हो और वो किसी और दूसरे के हाथ में चला गए तो ये double counting होगा ना बार बार एक ही income को आप count कर रहे है तो जो sale of the land होता है जमीन की जो विकरी होती है वो आपको राश्टी ये आए में गन्ना नहीं किया दाता है क्योंकि वो सदी उसके चली आ रहे है आज मेरा है तो कल किसी और का है पर तो किसी और का और फिर वो बन्दा मेरे को बेच दिया तो इस तरीके से बार बार double counting हो रही है इसलिए national income में कभी भी लाइंड का ये capital gain को कभी भी count नहीं करते है राश्टी ये आए में सिर्फ goods और services की monetary value को count करते है वो भी a specific period of time का ना कि आपने जमीन बेच दिया उससे जो income प्राफ हुआ उसको राश्टी ये में कल का माल लिया कि जमीन आप मैंने flat करदा और किसी और को बेच दिया तो राश्टी ये में ऐसे करना नहीं होगा माने कि दो statement सही यानि कि B is the right answer B is the right answer ठीक है next question करता है deflations refer to period when though the price are rising in the happening at the slower rate each percent अब देखो यहाँ पर deflation की बात कर दो चीज़ों होते है inflation, disinflation की बात कर सकते है अब यहाँ पर देखना ध्यान से इसी जो को समझ या question correct पूछ रहा है आपका अब यह करता कि अब अस्पिति उस ओधी को संदर्वित करता है जब कीमते बढ़ रही होती है लेकिन हर गुजरने वाले महीने के साथ वह धीमी दर्स से हो रही होती अगर यहाँ पर डिस इंफलेशन की बात होता दो चीज़े है एक होता है आपका डिफलेशन डिफलेशन है एक तरफ दूसरा होता है आपका डिस इंफलेशन और तीसरा आपका इंफलेशन है इंफलेशन में प्राइस बढ़ रहा होता जन्रेल प्राइस बूट्स और इसका उल्टा होता है डिफ्लेशन और डिस इन्फ्लेशन यहां पर आप देखोगे कि यह जो डिफ्लेशन है डिफ्लेशन का नहीं डिस इन्फ्लेशन का डिफ्लेशन तो पहला स्रेस्मन गलत होगा दूसरा जो है यह जो डिफ्लेशन दिया ह डिफ्लेशन जब आता है तो उसको बेहतर करने के लिए होता है तो तीसरा स्टेटमेंट मातर सही है यानि एक स्टेटमेंट सही है यानि A is the right answer जब इंफ्लेशन डिस्प्लेशन इन चीवों में आपको बार-बार इसके अंतर को समझना होगा डिस्प्लेशन जो होता है एक तरीके से कह सकते हैं कि इंफ्लेशन को कम कर दिया पेट्रॉल का दाम 100 से 120 हो गया अब पेट्रॉल का दाम होना चाहिए था सब लेकिन 100 रुप्या है मैंगाई ऐसे ही और वो 120 चला गया तो क्या हुआ सरकार में जब बबाल हुई तो फिर से उसका दाम 105 रुप्या हो गया इसका मतलत यह नहीं कि इंफ्लेशन खतम सिर्फ इंफ्लेशन कम हुआ उसको डिस्प्लेशन कहते हैं आपका नेक्स्ट क्यूसन ने सिक्स नमबर कहता है क्लासीकल एकोनमी ठक के बारे मिझें बड़े बड़े वी द्धॉनों ने अपनी-अपनी थौट दिए तो आप लोग जाकर आ अगे चलकर पढएंगे उसको बड़े में सबी चीजों की अकॉन को पढ़ने कि की कोशिज करेंगे समझने की कोशिज करेंगे क्लासिकल एकॉनमी क्या है मार्केट फंक्षन बेश्ट विदाउट टू गॉर्वर्मिंट इंटर्फिन बाजार सरकारी हस्तशेप की बीना सबसे अच्छा काम करता है पहला ठीक है अपने स्वार्थ को ध्यान में रखते हुए अपने नेम में लेंगे तो बाजार द्वस्त रहेगा यह बात सही है कि यहाँ पर क्लासिकल एकॉनमिस्ट यह कहा करते थे कि नॉन इंटर्विनन यानि कि सरकार का इंटर्फिर्नेंस नहीं होना चाहिए क्लासिकल एकॉनमिस्ट की बात कर सकते हैं यह सभी लोग करते हैं कि गॉवर्मेंट का इंटर्विन्चन नहीं होना चाहिए क्लासिकल की बेस के अधार पर यहां पर है कि आपको डिसीजन लेगा ओल्ली यहां पर यह ऐसी आ गया तो समझो कि गलत है इस राइट आंसर इस राइट आंसर इकॉनमिस्टाउन हो जाएगा इसकी जिमेदारी है कि प्राइस की अस्टाबलिटी हो मार्केट में जो है बाजार में में प्राइस का संथूलन हो इंफ्लेशन का संथूलन है साथ में ही इस बात का भी ध्यान रहे कि सब्नेबल ग्रोथ हो उग उचाहिए हैud दूसरा statement आपका गलत है हाँ हम stability को maintain करेंगे लेकिन साथ साथ में घ्रोथ का दिध्यान देंगे sustainable growth होना चाहिए प्री कंदिशन अब sustainable growth सेकेंड गलत है तो C नहीं होगा D नहीं होगा चलिए the flexible inflation targeting framework by RBI does not have a statutory basis यह बात सकते है यह बात जो है सकते नहीं है कि जो 2016 में आपको बता हूँ Reserve Bank of India Act 1934 के तहट जो है statutory basis के base के अधार पर flexible inflation को target किया गया यहां पर करता है RBI do not statutory basis के flexible कितना हुआ plus minus two से लेकर four के बीच में यह flexible के बेसकर तीसरा स्वित्म गलत है यह इस राइट आंसर पीज़ राइट आंसर ठीक है next question कहता है next question कहता है policy reform under to Washington defenses आप कह सकने मिलिखीत में से सर्वसंबती के तहट नितिगत सुधार थी Washington सर्वसंबती consensus की बात की गई Washington के अंदर में पहला competitive exchange rate liberalization of inward foreign direct investment privatization of state enterprises and fiscal discipline यह चार बीती अनुशासन सकारियोद में उदारी करन और प्रतिस परदा आप आगे चलगर पढ़ेंगे तो Washington's consensus होगा आपका साथ साथ में आप पढ़ोगे आगे चलकर देखोगे बीजिंग consensus इस तरीकी के बहुत सारे concept है तो 1989 की कहानी है 1989 में एक act लेकर आया वसिंग्टन consensus वर्ल्ड बैंक और आये में का काफी influence उस पर था तून लोगोंने suggest किया कि आप पनी policy reform करें बदलाव करें आये में पर वर्ल्ड बैंक दोनोंने मिला कर इस पर एक thought दिया था चाहिए पाकि जो है ना मुद्रास जो करंसी है उसमें फ्लैक्श्वेशंस हो foreign direct investment को liberalize करो उधारी करन करो ताकि लोग investment करें आपके देश में अना privatization को भी मौका दो और physical discipline में यह चारों बात हैं वहाँ पर कही थी यानि इसके अलाव भी बहुत सारे चीजें हैं इंफ्रास्ट्रक्शन इन्वेस्टमेंट टैक्स रिफॉर्म बार्डिंग टैक्स बेसे सब चीजों पर उन्होंने बात किया यानि कॉनमी को रिफॉर्म एक तरीके से इसके माध जीडीपी और जीएवी मेजर और नेशनल इंकम जानिक इजीडीपी और जीए जो है नेशनल इंकम को मेजर करता है यह क्वेस्टल से आपका पहला स्टेट्मेंट फॉछरा है करें कोषुडियपी अंगर्फ़ेवसत्ता में होने वाले सभी खर्चों को जोर कर भारत की र की तुल्ना में करो का अधिक कमाई की तो जी विए जो है जी डीपी से अधिक होगा अब देखो यह statement है आपका तीसरा जो statement है गलत है कि अगर सरकार जो है अधिक से अधिक अगर tax अर्ण करता है तो what it is paying of subsidy जी विए ग्रॉस वैलू एड़ेट जो है जी डीपी से जादा होग तीसरा दो statement आपके सही है दो variables है GDP और जी ये वे दोनो variables है एक है gross domestic product और दूसरा जो है gross value added है GDP जो है भारतिये राष्टिये आयका आकलन करता expenditure के माध्यम से production के माध्यम से income के माध्यम से सारे national income में होता है supply side से लेकर आपका है लेकिन वहीं पर हम value added की बाद करे economy का पर तेक sector की value added की बाद करें जहां supply से यानि production की बाद कर सकते हैं उसको आधार पर भी हम लोग आखलन करते हैं तो GDP जो होता है जो GVA है उस GVA में जो सरकार जो tax earn करती है उसको हम add करते हैं सबसीडी को घटाते हैं तमसा का GDP मन अब इसके अनुसार से अगर माल लिया कि government जो है tax बहु अब मादे formula की अब बात करो GDP की formula की बात करो तो GDP equal to है GVA यानि gross value added प्लस यह taxes earn by government, government के बारा जो tax earn किया जा रहा है उसको हम उसके अंदर में जोड रहे ले और subsidies को घटा रहे तो माल लिया कि यह चीजे बढ़ रहा है अगर यह बढ़ रहा है इसका मतलब GDP भी बढ़ रहा है है कि नहीं GDP माल लिया कि GVA 100 रुपीज है और tax बढ़ कर आपको 50 रुपया हो गया और subsidy 10 रुपया हो गया तो यह कितना हो गया GDP भाई 140 रुपया GDP हुआ अब यह 50 से 70 हो गया बाई 70 रुपया अगर हुआ तो आप देख सकते हैं इसका cost 160 रुपया हो तो यहाँ पर GDP क्या हो जाएगा greater than GVA होगा इस तरीके से हम इस concept को समझ सकते हैं आप देखे न GDP GVA plus tax earned by the government minus subsidy जो सरकार subsidy दे ले उसको घटाएंगे तो अगर सरकार अधिक से अधिक tax earn करेगी और subsidy खर्च करेगी तो GDP जो है GVA से जादा होगा अगर दूसरे तरफ हम देखे कि government अगर subsidy जादा सब्सक्राइब करने के दोरां में चाहेगी कि इंट्रेस को बढ़ा दिया जाया ताकि अधिक अधिक लोग पैसा कम से money के supply को कम करना चाहती यानि टाइप monetary policy लेकर आणा चाहती ये चिस्से demand कमों यही होता है tight monetary policy की बात होती है tight monetary policy की बात करते है तो RBI top priority to keep the inflation low cut in the interest नहीं, interest cut नहीं करेगा interest को बढ़ार देगा RBI can either cut और increase, नहीं, cut नहीं करेगा, बढ़ारेगा RBI prepare to expand नहीं, money supply को कम करना चाहता है यानि A is the right answer A is the right answer तो यह आपके most important है जिसकी चर्चा हम लोग ने यहाँ पर की है clear है आपको, मैं आसा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा यह 10 प्रस्न, बाकी मिलते हैं दूसरी वीडियो में, बाकी आपका करतब है किस वीडियो को share करे चैनल को subscribe करे, bell icon को praise करे notification आदे, इतना तो आप लोग कर ही सकते है इसमें क्या जाता है लोगों को share करना दो-चार ग्रूप में आप डाल दे लोगों का भी भला हो जाएगा तो रहने देते हैं आज के लिए thank you very much to all of you बाकी आप अपने study को जोड़दार बनाते रहो अधिक से अधिक mock test लगा है अधिक से अधिक आप revise करें thank you very much for today जय हिन जय भार, वोटेर चलिको